सर्वजन की बात करते हैं आप, लेकिन विधायक जो है वो घटते घटते बहुत ज्यादा घट गए हैं। बस मायावती जी जगह पर टिकी हुई है, बाकी तो आ रहे हैं जा रहे हैं, आए राम गए राम, यात्रा लेकर चल रहे हैं। तो आपकी यात्रा का जो रथ है उस पर सवार कौन से समाजवादी होने वाले हैं?
ऐसा है जो 22 में सरकार बनेगी, बगैर चाबी की uttar pradesh में कोई भी सरकार बनने वाली नहीं है।
आप चाबी हैं, चाबी किसी के भी लग जाएगी, बीजेपी की भी लग जाएगी, बसपा के भी लग जाएगी, सपा के भी लग जाएगी। सुरक्षा की बात करें तो बेकार हो गई, महंगाई की बात करें वो बिल्कुल आपने खस्ता हाल कर दी। अब हम वापस कैसे जाएंगे भैया, हमें नहीं आती इतनी अच्छी गाड़ी चलानी, गड्ढों में सड़क है, सड़क पे गड्ढे, गाड़ी फंस गई, वापस कैसे जाएं? नेताजी के सामने माइक रख दूंगा तो कह देंगे कि राम भक्तों पर गोलियां आपने चलवाई।
क्या मथुरा में जो हम अपने श्री कृष्ण के मंदिर के लिए आवाज उठाएंगे उसमें आप हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे?
राजनेता जो है जब जलेबी बनाने लगते हैं तो धीरे धीरे कहीं जाकर खुद ही की बात को काट देते हैं।
बहुजन समाज पार्टी का विकास का काम लखनऊ में दिखाई पड़ता है।
मायावती जी की मूर्ति लगा के, तो अगर आपकी सरकार आती है तो इनका कहना है कि मूर्तियां लगवाइए, आप भी अखिलेश यादव जी की मूर्ति लगवाइएगा, भव्य मूर्ति। नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम Mahaul Garam Hai में आपका स्वागत है। चुनावी महासमर की शुरुआत हो चुकी है, शंखनाद बज चुका है। ऐसे में चुनावी यात्रा जो है हमारी पश्चिमी uttar pradesh से होते हुए अब अवध क्षेत्र में है। फर्रुखाबाद के आज हम भोजपुर विधानसभा में मौजूद हैं। इस क्षेत्र का नाम दरअसल कमालगंज है। यहाँ से जो विधायक हैं उनका नाम नागेंद्र सिंह राठौर है। लेकिन यहाँ पर किस तरीके की समस्याएं हैं और समस्याओं के समाधान क्या है, क्या पिछली सरकार ने वो काम नहीं कर पाए जो इस सरकार ने कर लिए, या फिर जो पिछली सरकार कर पाई वही सवाल इस बार भी थे। तो ऐसे में यहाँ हमारे साथ सम्मानित जनता भी मौजूद है भोजपुर विधानसभा की, और साथ ही साथ नेतागण भी मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए कार्यक्रम के लिए। तो जैसे जैसे कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, सबसे पहले आपको बता दूं कि कार्यक्रम में सबसे पहले हम नेताओं से एक एक वर्जन लेंगे, उनसे एक एक सवाल करेंगे, एक एक जवाब होगा। उसके बाद हम सीधे जनता पर आएंगे और जनता दरअसल उनको वेरीफाई करेगी कि जो आपके नेतागण कह रहे हैं वो दरअसल कितना सही और कितना गलत है। हमारे कार्यक्रम का एक स्वरूप है, एक संरचना है, जिसमें क्या है कि नेता जो है वो खुद का परिचय खुद देते हैं, जिसके बाद हम सवालों पर आते हैं। सबसे पहले अपना परिचय दीजिएगा नेताजी।
मेरा नाम विनोद गौतम है और मैं बहुजन समाज पार्टी का पूर्व मंडल कोऑर्डिनेटर हूँ।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप परिचय दीजिए।
मेरा नाम नारायण सिंह, मैं सेक्टर प्रभारी हूँ रजीपुर से, और भोजपुर विधानसभा में आए हुए सभी गणमान्य लोगों का स्वागत है और आपके News World India में आज जो कार्यक्रम है मैं उसका भी स्वागत करता हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। ठीक है, आप परिचय दीजिएगा।
मेरा नाम सत्यम दुबे है, मैं कमालगंज मंडल का युवा मोर्चा भाजपा से मंडल अध्यक्ष हूँ।
ठीक है, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप अपना परिचय दीजिएगा।
मेरा नाम खुर्शीद अनवर अनवर है, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ का मैं जिला अध्यक्ष हूँ।
ठीक है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। अब सवालों और जवाबों का सिलसिला जो है उसको शुरू करेंगे, उसके बाद सीधे जनता पर आएंगे। तो सत्ता की चाबी जैसे कि आपके पास है सत्यम जी, सवाल पहला आपसे होगा। एक ऐसी बात बताइएगा मुझे जो आपको लगती हो कि आपकी सरकार ने ऐसा कुछ कर दिखाया जिस पर आपको फख्र है और आप सोचते हैं कि ये मेरी सरकार ने ऐसा काम किया जो इससे पहले भोजपुर में विधानसभा में कोई सरकार नहीं कर पाई, हमने कर दिखाया।
भाई साहब, एक ही बात नहीं है, हमारी भाजपा सरकार ने तमाम ऐसे कार्य किए हैं, लेकिन मैं आपको दो तीन कार्य ऐसे बताना चाहता हूँ। सबसे पहला जो सबसे अहम कार्य है, जिस तरीके से आजम खान जी ने गरीबों की ज़मीनें हड़प कर अपनी जो यूनिवर्सिटी बनाई थी, वो आपको भी पता होगा कितने उसमें गरीब जो है उनके ऊपर मुकदमे लिख दिए गए। जिस तरीके से आ, आ, जिस तरीके से मुख्तार अंसारी, जिसने पूर्वांचल में जिसका आतंक कितना था, ये आप भी उससे परिचय होंगे और यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं सभी लोग जानते होंगे किस तरीके से आतंक था। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी भाजपा सरकार ने, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने पुलिस प्रशासन से लेके तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिन पर बहुत अंकुश लगाया है, गुंडागर्दी खत्म कर दी है और विकास के नाम पर भी बहुत से कार्य किए हैं। आगे चर्चा में मैं आपको विकास भी बताऊंगा कि कितनी हमारी सरकार ने किए हैं।
ठीक है, तो आपने एक दरअसल एक चीज पूछी थी, आपने दो दो पकड़ा दी, दो दो पकड़ाई कि आपने सुरक्षा को लेकर पकड़ाई और विकास को लेकर पकड़ा दी। इन्होंने अपनी जब तारीफ के पुल बांधना शुरू किया तो उस पुल पर जो पिलर लगाए थे वो आपकी नाकामियों के लगा दिया। इन्होंने कहा कि आजम खान, जिनको आप शिक्षाविद बता देंगे अभी, इन्होंने कहा कि उन्होंने इतने कब्जे किए, सब कुछ किया, हमारी सरकार ने उस पर लगाम लगाई। इसके साथ ही जो विकास की बयार, जो गंगा हमने बहाई, वो गंगा दरअसल आपकी सरकार में तो उसका बांध भी नहीं बना था।
मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, जैसा कि हमारे दुबे जी भाई साहब ने कहा है, आजम खान साहब का जिक्र किया है, बात आगे भी होगी, बात भोजपुर विधानसभा की होनी चाहिए, क्योंकि कार्यक्रम जनपद फर्रुखाबाद के भोजपुर विधानसभा में हो रहा है। आजम खान साहब रामपुर जनपद से बिलोंग करते हैं, अगर वहाँ की डिबेट हो तो वहाँ पे भी चर्चा कर ली जाएगी। रही मुख्तार अंसारी की बात,
लेकिन असर की कसर यहाँ दिख सकती है, समस्या ये है।
नहीं वो वो कसर दिखेगी। रही मुख्तार अंसारी की बात, वो मऊ जनपद से हैं, तो मैं बात आपसी के माध्यम से कहना चाहूँगा अपने सम्मानित भाई से कि भोजपुर विधानसभा की बात हो रही है, मुद्दे की बात भोजपुर विधानसभा पे हो। जब विकास की बात होगी तो हमारी सरकार में जो कार्य हुए हैं, मैं अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाऊंगा और कृपया भाई साहब अपनी सरकार की, अपने विधायक जी की पाँच साल के कार्यकाल की उपलब्धियां गिनाएं।
ठीक है, तो आप अपनी जो आपने उपलब्धियां थी आपकी सरकार में जो थी उनको गिना दीजिए और साथ ही साथ उसमें एड ऑन कर दीजिएगा इनकी नाकामियों को भी।
सबसे पहले तो 2012 से लेकर 2017 तक माननीय मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी रहे, उसके उसमें उन्होंने एक कार्य नहीं किया। महिलाओं के लिए कार्य किया, युवाओं के लिए कार्य किया, सड़कों पे काम किया, बिजली के काम किए, कन्या विद्याधन दिया, समाजवादी पेंशन दी, डायल हंड्रेड दिया, जो एक ऐसी व्यवस्था थी जो uttar pradesh के अधिकारी विदेशों से, विदेशों में जाके उन्होंने uttar pradesh के अधिकारी गए थे और उन्होंने जो रिस्पांस सिस्टम दिया था विदेशी, वो uttar pradesh में लाने का कार्य किया। अगर मेड़ पे विवाद हो रहा है, किसी किसान का मेड़ पे विवाद हो गया तो डायल हंड्रेड सौ नंबर लगाते थे तो कि पुलिस मेड़ तक पहुंचती थी, मेड़ की लड़ाई पर। अगर किसी का घर में विवाद हो गया तो पुलिस घर तक पहुंचती थी।
अब क्या थाने से नहीं निकलती?
अब थाने, सुनते जाइए, थाने से निकलती है, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री जी ने क्या किया, जो वर्तमान में हमारे बाबा जी मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने सिर्फ नाम बदलने का कार्य किया। क्या कार्य किया? सौ नंबर था, एक सौ बारह कर दिया। और जैसे ही उन्होंने एक सौ बारह किया, जो पुलिस मेड़ तक पहुंचती थी, जो घर तक पहुंचती थी, वो बीच में ही रुक गई।
चलिए ठीक है, आप कह रहे हैं कि नाम बदल दिए इसलिए तस्वीर भी बदल गई। ठीक है, बसपा पर आते हैं। बसपा का दरअसल बड़ा इस बार के चुनावों में क्लियर नहीं हो पा रहा है, बड़ा आपका सॉफ्ट रुख है। जैसे सपा है वो बीजेपी पर खुलकर हमलावर है, लेकिन बसपा बड़ा सॉफ्ट है। ऐसे में मायावती जी ने एक बयान भी दिया है। मायावती जी ने कहा कि सपा और भाजपा एक दूसरे के पूरक हैं, इसको थोड़ा समझाइएगा।
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी दोनों एक सिक्के दो पहलू हैं, क्योंकि अभी एक हमारे भाई साहब कह रहे थे,
एक बात बताइए, ये कहते हैं कि आप दोनों एक सिक्के के पहलू हैं, आप कह रहे हैं ये दोनों एक दूसरे के सिक्के के पहलू हैं, ये कौन सा सिक्का है, किसकी जेब में रखा है जो आपको सिर्फ नजर आता है?
मैं आपको बता रहे बताने जा रहा हूँ भाई, अभी अभी आपने आजम खान जी की बात की, माननीय समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने अभी जिन्ना जी का जिक्र किया। तो चुनाव तो यूपी में हो रहे हैं, ठीक, तो दोनों पार्टियों को ना तो ये केवल दोनों लोग हिंदू और मुस्लिम को इस बेस पर राजनीति करना चाहते हैं और हिंदू और मुस्लिम को ला करके अपना अपना जो है सिक्का जो है अपना यानी वो बनाना चाहते हैं कि हाँ हम जीत जाएंगे, हिंदुओं को बांट दें, मुसलमानों को बांट दें। लेकिन बहुजन समाज पार्टी समता, बंधुत्व, भाईचारे पर आधारित पार्टी है, भाईचारा को लेकर चलती है और सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात करती है। इसलिए सभी लोग इनके साथ, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, किसी का भी हो, बहुजन समाज पार्टी सबके साथ मिलकर काम करती
ठीक है, सर्वजन की बात करते हैं आप, लेकिन विधायक जो है वो घटते घटते बहुत ज्यादा घट गए हैं, समस्या है।
है। जी हाँ, बिल्कुल आप सही करें। जो पार्टी में आपके घर के परिवार में कोई बच्चा गड़बड़ होता है, ठीक,
कितने बच्चे गड़बड़ थे, इतने ज्यादा गड़बड़ थे कि निकालने की जो झड़ी लगी वो निकालते ही चले गए लगातार।
बहुजन समाज पार्टी में नेता आते हैं, कोई पेड़ होता है, पेड़ में कोई भी डंगी सूख जाती है तो वो कट जाती है, लेकिन उसमें नई डंगियां तैयार हो जाती है, नई जो शाखाएं निकलती हैं और पेड़ पर कोई सेहत पर असर नहीं पड़ता है। तो इस तरह जो तमाम आयातित नेता लोग गए हैं, जो गए हैं कुछ आएंगे भी और जाएंगे भी।
तो आप कह रहे हैं कि आपकी पार्टी दरअसल आजकल आया राम गया राम बन चुकी है,
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल ये ऐसा नहीं है। बहुजन समाज पार्टी ठोस धरातल पर काम करने वाली पार्टी है।
बस मायावती जी जगह पर टिकी हुई है, बाकी तो आ रहे हैं जा रहे हैं, आए राम गए राम।
जी नहीं, देखिए बहुजन समाज पार्टी लाइन आर्डर पर चलने वाली पार्टी है, कानून का राज, कानून की व्यवस्था, कानून पर चलने वाली पार्टी है और किसी के संग चाहे गुंडागर्दी हो, किसी मामले में बहुजन समाज पार्टी वो नहीं करती है। जो कि ये लोग जिस तरह से अपनी बात करते हैं, बहुजन समाज पार्टी ने uttar pradesh में अपने सांसद को गुंडा यानी क्राइम होने के बाद में अपने यहाँ पर बुलाकर माननीय बहन जी ने अपने यहाँ आवास से उनको गिरफ्तार कराया। मेरे बहुजन समाज पार्टी में किसी गुंडागर्दी की या कैसे लोगों की जरूरत नहीं है। मेरे यहाँ अच्छे लोगों की भाईचारा के बंधुत्व और उसको भाईचारा।
चलिए ठीक है, आप कह रहे हैं कि सर्वजन हिताय की हम बात करते हैं और ये जो दूसरी विपक्षी पार्टियां हैं ये दरअसल कुछ भी उलझुलूल बातें कर रही हैं, इनका बातों से कोई दरअसल जमीनी हकीकत नहीं। आप प्रसपा में है, आपकी भी यात्रा निकल रही है, अखिलेश यादव जी की भी यात्रा निकल रही है, विलय की स्थिति क्या है, क्या लगता है?
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी के हम लोग दिशा निर्देश पे चल रहे हैं और उनकी अखिलेश यादव जी से बात भी हुई है और उनका गठबंधन होने को है।
ये होने को है, होने को है, होने को है, ये तारीख पे तारीख जो है ये दरअसल मुकम्मल कब होगी?
अब ये बड़े नेता हमारी
क्योंकि देखिए हो क्या रहा है कि जो समाजवादी लोग हैं वो दरअसल बड़ा परेशान है। आप कहेंगे कि हम असली समाजवादी हैं, वो कहेंगे कि हम असली समाजवादी हैं। मुलायम सिंह यादव जी का आशीर्वाद आप पर भी है, आशीर्वाद उन पर भी है। अब समझे तो समझें क्या?
नहीं, हमारे साथ, हमारे नेताजी के साथ में मुलायम सिंह का आशीर्वाद है और 22 के नहीं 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 नहीं, इनके ऊपर भी है, आदरणीय शिवपाल यादव जी पर भी है।
आशीर्वाद तो उनके ऊपर भी है, उनके ऊपर नहीं है।
और 22
और आप दोनों अलग अलग यात्रा लेकर चल रहे हैं, तो आपकी यात्रा का जो रथ है उस पर सवार कौन से समाजवादी होने वाले हैं?
ऐसा है जो 22 में सरकार बनेगी, बगैर चाबी की uttar pradesh में कोई भी सरकार बनने वाली नहीं है।
आप चाबी हैं,
चाबी चाबी
चाबी किसी के भी लग जाएगी, बीजेपी की भी लग जाएगी, बसपा के भी लग जाएगी, सपा के भी लग जाएगी।
बगैर चाबी के uttar pradesh में कोई भी सरकार नहीं बनेगी।
ठीक है, दो आपकी दो बातों पर जरा आपके ही साथी जो है, पुराने साथी, उनसे ज्यादा बातचीत कर लेता हूं। ये बताइए, वो कह रहे हैं कि हम चाबी हैं, एक तरफ वो कहते हैं कि हम आपके साथ कभी भी विलय कर सकते हैं, आप कहते हैं हमारे दरवाजे उनके लिए खुले हैं, लेकिन वो देखिए क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं हम तो चाबी हैं, हम तो बीजेपी के भी लग जाएंगे, बसपा के भी लग जाएंगे, आपके भी लग जाएंगे। ये तो बड़ी,
नहीं, ऐसा नहीं है। जैसा कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अभी परसों का ही मामला है, सैफई में जब वो आए थे, कार्यक्रम था दिवाली का, तो उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है, स्पष्ट तौर पे कह दिया है कि चाचा का हर स्तर पे सम्मान है। चाचा नहीं नहीं, उधर क्यों लगा देंगे, उधर नहीं लगाएंगे, चाचा उधर नहीं लगाएंगे, क्योंकि चाचा भी समाजवादी हैं और चाचा भी लोहिया जी की और अंबेडकर जी की नीतियों पे चल रहे हैं और माननीय मुलायम सिंह यादव के छोटे भाई हैं।
चाहे वो चाबी उधर लगा दें।
तो दिशा निर्देश जो चाचा का अखिलेश जी का होगा, चाचा और उन दोनों लोग बैठ के और कुछ ही दिनों में, कुछ ही दिनों में, दो चार दिनों में ही वो रिजल्ट आपके सामने होगा। हम सभी लोग समाजवादी पार्टी के, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हो, चाहे समाजवादी पार्टी का छोटे से छोटा कार्यकर्ता हो, हम सभी लोग चाचा का पूरा सम्मान करते हैं और मुझे उम्मीद है कि 2022 में बनने वाली सरकार में चाचा का पूरा सहयोग रहेगा, आशीर्वाद रहेगा।
ठीक है, बहुत बहुत जनता से भी सवाल जवाब होंगे। आपके नेताओं ने जो कुछ बातें कही है इस पर कोई कुछ कहना चाहे या सवाल करना चाहे, हर किसी भी वक्त आप लोग उंगली उठाकर अपनी बातचीत रख सकते हैं। ऐसे में बीजेपी के पास आता हूं, जो अखिलेश यादव जी हैं, उनका यह कहना है कि आपकी सरकार में दरअसल चीजें बहुत ज्यादा तहस नहस हो गई। हमने जितना विकास किया, हमने जितनी चीजों को संभाला, आपकी सरकार में वो सब बंटाधार हो गया। सुरक्षा की बात करें तो बेकार हो गई, महंगाई की बात करें वो बिल्कुल आपने खस्ता हाल कर दी, बेरोजगारी चरम पर है, पेट्रोल और डीजल के दामों को लेकर भी आप चारों चौतरफा घिर रहे हैं। इसके साथ ही बसपा, मायावती जी कह रही हैं कि आप और समाजवादी पार्टी एक दूसरे के पूरक हैं और जो सामने करते हैं वो दरअसल ड्रामा, इससे कम कुछ नहीं।
भाई साहब, जहाँ तक बात है महंगाई की, तो महंगाई की बात वो ना ही करें जो सैफई में अरबों रुपए मुजरे पर उड़ा दिया करते थे, उनके मुंह से महंगाई की बात शोभा नहीं देती है। और रही बात बसपा सरकार की, तो बसपा सरकार किसके साथ में थी ये पिछले चुनाव में पूरी जनता ने देखा था, और गठबंधन करने के बावजूद भी उनकी क्या हालत हुई थी, कितनी सीटें आई थी, ये पूरा uttar pradesh गवाह है। और आगे भविष्य में भी मैं ये आपसे वादा करता हूं यहाँ पर बैठकर, आगे भविष्य में भी इन्होंने गठबंधन किया, महागठबंधन किया, और मैं मैं तो ये नाम देता हूं गठबंधन का, ये गठबंधन नहीं ये ठगबंधन है। और आगे भविष्य के चुनाव में इनको फिर से जनता दिखा देगी कि क्या इनकी
ठीक है, गठबंधन की दरअसल बड़ी चर्चा होती है, गठबंधन को लेकर बड़े सवाल भी मेरे रहते हैं। जैसे कि पिछली बार सुभाषपा के ओपी राजभर साहब जो थे वो आपके पाले में थे, इस बार उछल कूद करके इनके पाले में चले गए हैं, तो आपके साथ उनका जो गठबंधन था वो कौन सा गठबंधन था?
गठबंधन था, ठीक है, लेकिन आज जो सपा के साथ में वो कौन सा गठबंधन है?
नहीं, आपके वाला गठबंधन कौन सा था?
नहीं, मेरा गठबंधन उनकी इच्छा थी, हमारी पार्टी में आए, उनका स्वागत किया, उनको सम्मान दिया, उनको मंत्री बनाया। हो सकता है किसी कारणवश वो हमसे खुश ना हुए हों, इसलिए उनको अगर दूसरी पार्टी समझ में आ रही तो ठीक है, अच्छी बात है।
आपको कोई परेशानी नहीं है?
नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है, उन्हें खुद समझ में आ जाएगा चुनाव के बाद कि क्या सपा में उनकी इज्जत है और क्या उनकी इज्जत हो रही है।
ठीक है, किसी भी कारणवश अगर समस्या पड़ती है सीटों को लेकर, तो जैसा कि हमारे प्रसपा के भी नेताजी ने कहा कि हम तो चाबी है, कहीं भी घुमा के लग जाएंगे, तो आप इनकी चाबी को एक्सेप्ट करेंगे?
नहीं, अगर आएंगे अपनी स्वेच्छा से आएंगे तो सम्मान रहेगा, स्वागत रहेगा, और बस इतना ही कहना चाहूँ।
ठीक है, बड़ा मासूम सा सवाल है मेरा प्रसपा से यहाँ पर, आपके लिए सभी के दरवाजे खुले हैं, लेकिन आप दर दर भटक रहे हैं।
नहीं, हम दर दर नहीं भट भटक रहे हैं। हमारे नेताजी माननीय श्री मुलायम सिंह यादव जी के दिशा निर्देश पर और हमारे
कंफ्यूज मत करिए जनता को। आप जब बातों को शुरू करते हैं तो माननीय मुलायम सिंह यादव जी के साथ, सपा वाले जब हमारे नेताजी शुरू करते हैं तो माननीय मुलायम सिंह यादव जी के साथ। अब जो एक साधारण जो कार्यकर्ता वो समझ नहीं पा रहा दरअसल।
हम लोगों पे आशीर्वाद माननीय नेताजी का ही है और हम लोग समाजवादी थे और समाजवादी से बात चल रही है, नेताजी से बात हुई है।
आप जब समाजवादी हैं तो समाजवादियों से कैसे बात चल रही है?
अब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बनाई है और अगले नहीं, असली समाजवादी तो हम लोग हैं।
असली समाजवादी कौन है?
प्रगत
फिर अच्छा ठीक है, फिर समाजवादी पार्टी कौन है?
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी भी समाजवादी ही पार्टी है और नेताजी
ठीक है, आप कह रहे हैं कि दो दो पार्टियां जो है वो दरअसल अलग अलग पार्टियां हैं, अलग अलग बातें हैं। ठीक है, कोई कुछ कहना चाहेगा किसी भी घड़ी आप अपने सवाल अपने नेताओं के सामने रख सकते हैं। बसपा को लेकर एक और सवाल है मेरा, बसपा के साथ सवाल यह है दरअसल कि पहले जिस तरीके से बसपा यहां पर एक बड़ी पार्टी, प्रमुख पार्टी, विपक्ष में हो सत्ता में हो, खुलकर खेलती थी, खुलकर बैटिंग करती थी, लेकिन बीते कुछ समय से हम देख रहे हैं कि बसपा का बीजेपी को लेकर, सत्ता पक्ष को लेकर सॉफ्ट रुख है। अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो आप मुझे टोकिएगा। सॉफ्ट रुख है बसपा का बीजेपी को लेकर।
मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों को भी ये शायद नहीं पता, हमारे भाई लोग भी बैठे हैं। uttar pradesh में दो बार बसपा ने भाजपा के साथ मिलकर सरकार बनाई।
आपकी बुआ भी तो बनी है,
नहीं, हम मान रहे बुआ बनी है, मेरी बुआ बनी है तो भतीजे ने उनको पूरा सम्मान दिया है। और सम्मान देने का यही आलम था कि जीरो से दस पर पहुंचा दिया था उनको, सम्मान में कोई कमी नहीं रही थी। और उसके बाद भी उन्होंने इस तरीके से सम्मान दिया अखिलेश जी कि उन्होंने कह दिया कि हमको तो वोट ही नहीं मिला।
आपको सीटों का घाटा हो गया।
यही हुआ, आप तो सामने देख रहे हैं।
ठीक है, आप मानते हैं कि इनका सॉफ्ट रुख है बीजेपी को लेकर?
हाँ बिल्कुल।
ठीक है, अब आप समझिए इसको। आपके साथ जो पार्टी कल सामने सामने लड़के कंपटीशन करती थी, कॉम्पिटिटर थी, वो आज कह रहे हैं कि आप तो दरअसल बड़ा सॉफ्ट रुख रखते हैं बीजेपी के साथ, तो ये जो चाय बिस्कुट का नाश्ता है बीजेपी के साथ, ये किस लिए चल रहा है?
आप ये बताइए भाई नरेंद्र सिंह जी, मैं जानना चाहता हूँ कि 2006 में जब सपा और बसपा का आपस में गठबंधन टूटा था तो भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से समाजवादी पार्टी ने सरकार बनाई थी। इसके बाद में बहुजन समाज पार्टी का नेता कहीं भी भाजपा के किसी कार्यक्रम में नहीं जाता, लेकिन माननीय अखिलेश यादव जी, माननीय मुलायम सिंह यादव जी के घर में सैफई में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आते हैं तो और गलबैया डाल के मिलते हैं। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि बसपा और जो सपा आरोप लगाती है, पहले अपने गरेबान में झांके तब देखें एक दूसरे ऊपर आरोप लगाएं।
मतलब आप गले लग रहे हैं तो इससे समस्या नहीं होनी चाहिए।
जी नहीं, जी नहीं, समाजवादी पार्टी के लोग माननीय अखिलेश यादव जी, माननीय नरेंद्र मोदी जी, माननीय मुलायम सिंह यादव जी सैफई में गले मिले और वहाँ कार्यक्रम में शिरकत की। लेकिन बहुजन समाज पार्टी का कोई भी व्यक्ति बताए हमें, मैं जानना चाहता हूँ कि माननीय नरेंद्र सिंह यादव किसी गले मिले हैं, किसी जाकर के किसी कार्यक्रम में शिरकत की है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग माननीय नरेंद्र मोदी जी समाजवादी पार्टी के सैफई में गए, शादी में कार्यक्रम गए, मिले मुलायम सिंह जी से, अखिलेश जी से मिले, हाथ मिलाया और गले मिले। और 2006 में भाजपा के सहयोग से सरकार भी बनाई और आरोप लगा रहे हैं कि बसपा के ऊपर।
ठीक है, कुल मिलाकर जमा बात यह है, जनता आप समझ सके तो ये चारों लोग कह रहे हैं कि दरअसल वो उनकी बी टीम है, वो उनकी बी टीम है, वो उनकी बी टीम है, तो ए बी सी डी को मिलाकर दरअसल ये लबोलुआब निकलता है कि आप चारों ही एक टीम है और जनता जो है वो दरअसल वो छिटकी हुई टीम है। ऐसे में कुछ लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे, उनसे मैं बातचीत करूंगा। आपका नाम क्या है?
शिवम द्विवेदी।
शिवम जी, आप क्या करते हैं?
अभी तो कुछ नहीं, पढ़ाई कर रहा हूँ।
पढ़ाई कर रहे हैं। आपने पढ़ाई लिखाई जो है उसको पूरा कर लिया है?
हाँ, पूरा कर लिया, ग्रेजुएशन कंप्लीट।
इसके बाद नौकरी का यहाँ क्या मतलब, इस जो क्षेत्र है यहाँ पर नौकरी का क्या है?
नौकरी सपा सरकार में बिल्कुल नहीं थी, भाजपा सरकार में तब भी अभी आई है, मिली है लोगों को।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि सपा सरकार में बिल्कुल नहीं थी, भाजपा सरकार में लोगों को मिलने लगी है, ऐसा?
सपा सरकार में गुंडई भी बहुत होती थी, जब से भाजपा सरकार आई गुंडई बिल्कुल खत्म हो गई है।
ठीक है, ठीक है।
सुरक्षा प्रदान है।
सुरक्षा की बात को लेकर जैसा कि अभी नेताजी ने भी कहा था बीजेपी के, वही बात दरअसल ये भी कह रहे हैं। आप काफी युवा साथी लग रहे हैं हमारे, आप क्या कर रहे हैं?
जी, स्टूडेंट हूँ अभी।
आप स्टूडेंट हैं। छात्रों का दरअसल राजनीति की जब बातें हो तो छात्रों को हमेशा शामिल करना चाहिए। आप स्टूडेंट हैं, कौन सी क्लास में क्या करते हैं, कौन सी क्लास में?
जी, मैं बीएससी नर्सिंग से हूँ।
बीएससी नर्सिंग से हैं। ठीक है, बीएससी नर्सिंग से हैं आप। बड़ी स्पष्टता के साथ बताइएगा कि आप बीएससी नर्सिंग में हैं, सरकार में आपको क्या लगता है कि आपकी जब पढ़ाई खत्म होगी तो कौन सी सरकार ऐसी है जो आपको बेहतर भविष्य दे सकती है?
जी, बहुत अच्छी सरकार चल रही है यही और इसी अभी कार्यकाल में यही सरकार जो अच्छा काम कर रही है, इसके आगे यही काम करती रहे तो सभी युवाओं को सबको जॉब मिल सकती है।
पैदल चलते हैं, साइकिल से चलते हैं, बाइक से चलते हैं?
कौन बाइक से चलते हैं?
बाइक से चलते हैं, उसमें तेल कैसे डला रहे हैं फिर?
तेल पड़ रहा है, घर से पड़ रहा है तेल।
अच्छा, घर से पड़ रहा है तेल, समस्या नहीं है कोई, सौ हो जाए, डेढ़ सौ हो जाए, दो सौ हो जाए, ढाई सौ हो जाए,
नहीं, उससे समस्या क्या है जो अ, जो भी मतलब एक पेट्रोल ही थोड़ी ना देखना है।
फिर उसके अलावा क्या देखना?
गवर्नमेंट जिस हिसाब से चल रही है, हमारी सरकार।
चलिए ठीक है, समझ गया। आप कह रहे हैं कि बाकी चीजें भी देखिए, महंगाई को एक मुद्दा मत बनाइए, बाकी चीजों पर भी ध्यान रखिए। तो आपके तो बड़े कर्मठ लोग आपके साथ हैं, आपको तो जो कोर वोटर है वो दरअसल बड़ा आपके साथ है, वो तो कह रहे हैं कि महंगाई को देखो ही मत, अन्य मुद्दों को देखो। तो इसी को लेकर आप अपनी जो गाड़ी है उसको आगे खींच रहे हैं।
भाई साहब ऐसा है कि पिछले कार्यकाल में, पिछली सरकारों में इतने गड्ढे हो गए थे जो एकदम से नहीं भरे जा सकते हैं।
ठीक है, गड्ढों की दरअसल अब आपने बात कर दी है तो इसलिए आपको बीच में टोक कर रोकना चाहूंगा। हम जब फर्रुखाबाद की तरफ आए, जब हमारी चुनावी यात्रा फर्रुखाबाद में जब घुसी, तो सबसे पहले जो हमारा सामना हुआ, हम कहीं और जाते हैं तो लिखा होता है कि आपका स्वागत है, इस जगह पर आपका स्वागत है, उस जगह पर आपका स्वागत है। जब हम फर्रुखाबाद के लिए चले थे नोएडा से, तो पता चला था कि फर्रुखाबाद की तबीयत का हाल कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि दरअसल कोरोना के बाद डेंगू का भी यहाँ पर प्रकोप देखने को मिला था। लेकिन जैसे ही फर्रुखाबाद में एंट्री की तो तबीयत तो लगा कि डेंगू से लोगों की सुधर गई है, लेकिन तबीयत खराब हो गई हमारी गाड़ी की, उसके पहियों की, क्योंकि यहाँ की सड़कों का जो हाल है दरअसल उसको समझने में हमें और हमारे कैमरा पर्सन को और हमारे ड्राइवर साहब को कम से कम डेढ़ सवा दो घंटे लग गए कि ये सड़क पर गड्ढे हैं या गड्ढों पर सड़क है। ये बड़ी विचित्र है। या तो ये करिए कि इसको ऐतिहासिक स्थल घोषित कर दीजिए, इसको टूरिस्ट प्लेस घोषित कर दीजिए, इसको एक एडवेंचर का प्लेस घोषित कर दीजिए कि गड्ढों के बीच से जो मोटरसाइकिल निकालेगा उसको इतना इतना इनाम मिलेगा। बड़ी समस्या है ये।
आप निश्चिंत रहिए, अगली बार जब आप आएंगे तो आपको गड्ढे ही नहीं, सड़क भी एकदम नहीं मिलेगी। उसका
अब हम वापस कैसे जाएंगे भैया, हमें नहीं आती इतनी अच्छी गाड़ी चलानी। गड्ढों में सड़क है, सड़क पे गड्ढे, गाड़ी फंस गई, वापस कैसे जाएं?
नहीं, आपको जो कष्ट हुआ उसके लिए खेद है, लेकिन ये आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ, आप अगली बार जब आएंगे तो एकदम आप जो गिलास है अपना पानी का वो गाड़ी पे रख लीजिएगा, उसमें से एक बूंद भी पानी छलकेगा नहीं। और मैंने आपको पहले ही कहा था कि सपा सरकार में या अन्य सरकारों में जो गड्ढे हुए हैं उनको भरने में थोड़ा समय लगेगा। भाई साहब हमारे साढ़े चार साल की सरकार,
अच्छा, इनके दिए हुए गड्ढे हैं, उनको आप, आप कह रहे हैं पौने पांच साल में भर नहीं पाए।
पौने पाँच साल आप जोड़ रहे हैं, मैं भी जोड़ रहा हूं, लेकिन आप ये भी तो देखिए डेढ़ साल का महत्वपूर्ण समय कोरोना जैसी महामारी सरकार के खा गई। ये भी आपको समझना चाहिए कि किस तरीके से हम लोगों ने कोरोना काल में हमारे जितने भी विधायक हों या सांसद हों या अन्य जो भी लोग हों, उन्होंने किस तरीके से कोरोना काल में निस्वार्थ मदद की। आप बताइए अखिलेश यादव जी ने क्या किया? मैं पूछना चाहता हूं अपने समाजवादी साथी से कि अखिलेश यादव जी ने कोरोना काल में क्या किया?
ठीक है, तो आपने सुना इनकी बातों को, इन्होंने कहा है कि आप जब पिछली दफा यहाँ पर आएंगे तो सड़क पर अगर आप गाड़ी में ग्लास में लेकर चलेंगे तो पानी नहीं छलकेगा। और ये जो गड्ढे हैं दरअसल हमारे दिए हुए नहीं है, ये गड्ढे तो आपके दिए हुए हैं। इसके साथ ही कोरोना काल जो था इनके डेढ़ साल खा गया, इसलिए विकास की जो गाड़ी चल रही थी उस पर ब्रेक लग गया।
मैं मैं अपने सम्मानित भाई को जरा फोकस करना चाहूँगा।
ज्ञान बरसा करना चाहेंगे आप।
जी जी जी, कि जब अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे तो दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे अच्छा एक्सप्रेसवे बना के दिया था।
ठंडी सड़क की बात कर रहा हूं, एक्सप्रेस वे आप पहुंच गए। हाँ,
अरे सुन लीजिए, ठंडी सड़क भी इनके सांसद जी ठंडी सड़क पर रहते हैं,
मोहम्मदाबाद जाने के रास्ते की भी बात कर रहा था।
मैं उसकी भी बात कर रहा हूं। इनके सांसद जी बीजेपी के माननीय मुकेश राजपूत जी ठंडी सड़क पर रहते हैं, उनके सामने इतने गड्ढे, वो जाके अभी सड़क बनी है, उनके सामने इतने गड्ढे थे कि वो अपनी सड़क नहीं बनवा पाए। तो ये uttar pradesh या जनपद फर्रुखाबाद की, आप अभी आए मोहम्मदाबाद की बात कर रहे हैं, मुराद से लेकर या आप फतेहगढ़ से लेकर और मोहम्मदाबाद तक, बात आपकी बिल्कुल सही है कि इतने गड्ढे हैं कि यही नहीं मालूम गड्ढों में सड़क है या सड़क में गड्ढे हैं। ये बिल्कुल जायज बात है। हमारी सरकार थी, ये बगल में ही रोड बना है, आप देख लीजिए यहाँ दस कदम पे ये जी, ये बिल्कुल सिंगा, ये छह बरस होने जा रहा है, सात बरस, सात बरस होने जा रहा रोड, आप देख लीजिए कहीं पे भी टूटा नहीं मिलेगा।
अच्छा, ये जो सिंगापुर की तरह रोड बना हुआ है,
अब आप हमें बता दीजिए कि भोजपुर विधानसभा में, भोजपुर विधानसभा में हमारे माननीय विधायक जी हैं, कोई एक रोड का बता दीजिए, पाँच साल में एक रोड बनवाई हो कहीं।
ठीक है। यहाँ पर कोई बीजेपी कार्यकर्ता है जो हमसे बात करना चाहे, बीजेपी कार्यकर्ता की बात करूंगा, बीजेपी समर्थक जो यहाँ पर, कोई भी बीजेपी समर्थक जो यहाँ पर बात करना चाहे, ठीक है। कौन? गौरव गुप्ता जी, आप बीजेपी समर्थक हैं।
जी सर।
एक बात बताइए, कितनी दुर्भाग्यपूर्ण बात है ये आपके लिए, मैं बताता हूं कैसे। पहले जब नेताओं के समर्थक हुआ करते थे तो साइकिल चलाकर 250, 300, 400, 500 किलोमीटर अपने नेता को बैठा के चले जाते थे। गलत कह रहा हूं? शिवपाल सिंह यादव जी ले जाते थे। आपके माननीय सांसद जी के घर के बाहर सड़क पे गड्ढे हैं, भैया क्यों नहीं भरवा देते जाके? आप क्यों नहीं तसला लेके सुबह डाल देते जाके वहां पर?
उसमें पहली बात ये है वहाँ पर गड्ढा वहाँ पानी भरता है पानी भरने से तो गड्ढे हो जाते हैं। और दूसरी बात ये रही है सामने रोड अच्छा बना हुआ है अब। आप देखिएगा
एक तरफ आप कह रहे हैं कि गड्ढा है उसमें पानी भर जाता है, फिर कह रहे हैं सड़क बहुत बढ़िया बना है।
पानी की वजह से पानी की वजह से गड्ढे हो गए थे अभी।
पानी की वजह से गड्ढे हो गए तो क्या करें, बरसा बंद करवा दें?
वर्षा नहीं बनेगा अभी सरकार मेरी आएगी पूरा गड्ढा।
सरकार मेरी आएगी? अरे सरकार किसकी है,
सरकार घर की सरकार मेरी सरकार है अब वो आएगी
कब आएगी?
दोबारा सरकार बनेगी अभी इसका रोड बनेगा।
अच्छा, इस बार थोड़ा नहीं है, अगली बार जब दोबारा बनेगी तब गड्ढे भरेंगे,
हाँ कोरोना काल चक्कर में काम नहीं हो पाया।
बस इतना ही है। चलिए ठीक है, कोई नहीं, बहुत खूबसूरती से आपने जवाब दिया, ठीक है। बाकी लोगों से भी, अन्य लोगों से भी बातचीत करेंगे, चर्चा में शामिल करेंगे बाकी लोगों को। आप नाम बताइएगा अपना।
फुरकान अहमद, शेख फुरकान अहमद।
ठीक है, शेख फुरकान अहमद साहब, हम चुनावी चर्चा में हैं, यथावत हमारी जो यात्रा है वो जारी है। ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भोजपुर विधानसभा है, आम आदमी को सबसे ज्यादा कौन सा मुद्दा प्रभावित करता है?
एक तो बेरोजगारी बहुत है और किसी की कोई नौकरी कहीं नहीं लगी, ना कोई रोड बनी, गड्ढा मुक्त सड़कें का वादा जो किया था मोदी जी ने, ना कोई गड्ढा भरा आज तक और ना किसी का कोई शिक्षा का योग बढ़ पाया और ना कोई किसी को नौकरी मिली आज तक।
ठीक है, नौकरी नहीं मिली और ये सब तमाम समस्या है। आप बताइएगा, आपकी तो टोपी लाल है।
जी जी, हम समाजवादी हैं, इन लोगों को इतना धोखेबाज नहीं है। अब हमारे बड़े भाई साहब ने जैसे कहा था, हमें ये बता दें जैसे भोजपुर में एक सड़क बनी हो, यहाँ से एक किलोमीटर दूर नहीं है गंगा कटी है, धारा नगरा, चाचीपुर, जंजाली नगला, जितने गांव हैं इनके प्रतिनिधि जी एक दिन के आए, उसके बाद डबल झांकने तक आए हुए, या इनका कोई कार्यकर्ता पहुंचा हो।
चुनाव नजदीक आ रहे हैं, अब तो आ रहे होंगे ना?
नहीं आ रहे ना, अभी भी नहीं आ रहे हैं।
अभी भी नहीं आ रहे?
सिर्फ इन्होंने एक ही सोचा है कि झूठ फरेब से सरकार में आ जाओ, काम हो या ना हो। पूरा पाँच साल होंगे भोजपुर विधानसभा में कोई ये बता दें कि किसकी नौकरी लगी है, एक बता दें, यहाँ सबूत साथ बजाएं, लेकिन झूठ नहीं, सबूत साथ।
चलिए ठीक है, किसकी नौकरी लगी है? नौकरी को लेकर बार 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 हर कोई सवाल कर रहा है, नौकरी बड़ा मुद्दा है।
भाई साहब, अब इनको अगर जानकारी नहीं है तो उसके लिए कुछ कर भी नहीं सकते हैं। आंकड़े उठाकर देखिए, एक नहीं मैं आपको अपने कमालगंज से ही लगभग सौ ऐसे लोगों को बताऊंगा जिनकी सरकारी नौकरियां लगी हैं। हमारी सरकार ने पिछले साढ़े चार साल में साढ़े चार लाख से ज़्यादा युवाओं को नौकरियां देने का कार्य किया है। और अगर आपको जानकारी नहीं है, सरकारी आंकड़े उठाकर देखिएगा। दूसरी बात, आप ये कहते हैं कि क्या विकास हुआ, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, हमारी भोजपुर विधानसभा में हर गांव पक्की सड़क से जोड़ने का काम हमारे विधायक नागेंद्र सिंह राठौर जी ने किया है। आपकी सरकार में कुछ नहीं होता था। आपकी सरकार में कमालगंज में किस तरीके से गुंडागर्दी होती थी, किस तरीके से दंगे होते थे हिंदू मुस्लिम के, यहाँ पे बैठे हर एक नौजवान इसके गवाह हैं। न जाने कितने नौजवानों के ऊपर झूठे मुकदमे लिखाने का कार्य अखिलेश यादव जी ने और यहाँ के उस समय के विधायक जमालुद्दीन सिद्दीकी ने किया था। और ये जनता कभी माफ नहीं करेगी, इसलिए
सत्यम जी, ये जानना चाहूंगा, आपने कहा कि साढ़े चार लाख नौकरियां दी और सड़क को कनेक्टिविटी भी दी, तो ये सड़क को कनेक्टिविटी दी, ये भी आंकड़ा है?
नहीं, आंकड़ा नहीं, जिस हिसाब से भाई साहब कह रहे थे कि भोजपुर विधानसभा में एक भी सड़क नहीं बनी,
नहीं नहीं, मैं ये जानना चाह रहा हूं, आपने कहा कि साढ़े चार लाख नौकरियां दी, तो सड़कें जितनी जोड़ी इसका कोई आंकड़ा है?
बिल्कुल आंकड़ा है, लेकिन आप ये समझ लीजिए, आप पूरे, मैं भोजपुर विधानसभा की बात कर रहा हूं, मैं अपने समाजवादी सा, साथियों से ये पूछना चाहता हूं कि केवल एक गांव आप ऐसा बता दीजिए जो पक्की सड़क से ना जुड़ा हो, मैं ये डिबेट छोड़कर चला जाऊंगा अभी।
ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए दरअसल बात क्या है कि जो सरकारी फाइलें होती हैं इनके आंकड़े काफी गुलाबी होते हैं और बातें जो है वो जवाबी होते हैं। ठीक है, इसको लेकर आप जवाब दीजिए।
<clears throat> मेरे भाई ने अभी बताया है कि आ, हमने साढ़े चार लाख नौकरियां दी हैं। <clears throat> हमारे काबिल भाई को अभी हमारे भाई से कह रहे थे आपको शायद जानकारी नहीं, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि शायद आपको जानकारी ठीक से नहीं है। आप सोचिए, आपने आपका संकल्प पत्र जो आपने जारी किया था,
नहीं, ये तो उनकी विफलता है कि प्रचार प्रसार में कमी है, वो प्रसारित नहीं कर सके कि कितनी नौकरियां उन्होंने दे दी हैं।
आप सुन लीजिए, जो आपने संकल्प पत्र जारी किया था, आप अपना संकल्प पत्र का एक काम बता दीजिए, एक काम बता दीजिए संकल्प पत्र पत्र का कि आपने किया हो, चाहे वो एक सुन लीजिए, सुन लीजिए, एक मिनट सुन लीजिए।
हाँ संकल्प पत्र के काम की बात करेंगे तो वो बड़े बड़े मुद्दे गिना देंगे, वो राम मंदिर गिना देंगे, 307 गिना देंगे, पैंतीस गिना देंगे, वहां आप ठहर जाएंगे, ठहर जाएंगे आप।
अरे राम मंदिर, राम राम मंदिर, मेरी बात सुन लीजिए, राम मंदिर अकेले उन्हीं का नहीं है, राम हाँ बिल्कुल, राम मंदिर आ, हम हम भी हिंदू हैं, कोई यही हिंदू नहीं है, हम भी इनसे बढ़िया वाले हिंदू हैं।
अच्छा, अब आपका भी है। बढ़िया वाले हिंदू अभी ये कह देंगे कि ठीक है, ठीक है, मैं माइक ले जाने से पहले ही, माइक ले जाने से पहले ही, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्या कहना चाह रहे हैं?
हाँ, इनसे बढ़िया वाले हिंदू हम हैं।
अभी तक मंदिर क्यों नहीं बना? भाजपा सरकार में मंदिर क्यों बना?
अखिलेश यादव की सरकार में राम मंदिर क्यों नहीं बना?
ठीक है, ये कह रहे हैं कि अखिलेश यादव की सरकार में राम मंदिर क्यों नहीं बन सका, और अगर नेताजी के सामने माइक रख दूंगा तो कह देंगे कि राम भक्तों पर गोलियां आपने चलवाई।
बन रहा है। मैं मैं, मैं एक चीज, राम भक्तों पे गोलियां नहीं चलवाई गई थी, जैसा कि लोग नहीं चल, सुन लीजिए, नहीं पुष्प वर्षा भी नहीं हुई थी, लेकिन कानून व्यवस्था को सही रखने के लिए नहीं, गोलियां नहीं चलवाई गई, कानून व्यवस्था ना बिगड़े।
नहीं चलवाई गई थी, पुष्प वर्षा, पुष्प वर्षा गोलियां चलवाई गई, इसलिए गोलियां चलवाई गई।
गोली, फिर वही बात, गोलियां नहीं, गोलियां प्रशासन, जो शासन प्रशासन होता है कहीं अगर
गोलियां चलवाई गई कि नहीं? अरे गोली गोली होती है, पुष्प वर्षा नहीं होती। आप बता दीजिए गोलियां चलवाई गई, ये बोलेंगे अभी।
नहीं नहीं गोलियां नहीं चलवाई, मैं फिर क्यों कहूं गोलियां चलवाएंगे, गोलियां नहीं चलवाई, लेकिन वो शासन और प्रशासन की अपनी व्यवस्था होती है, उसको कानून व्यवस्था पे किस तरीके से डैमेज कंट्रोल करना है, वो इस वजह से कुछ भी हुआ हो।
क्या चलवाई गया, क्या हुआ था?
अरे गोलियां चली थी।
बस फंस गए नेताजी, फंस गए, फंस गए। ठीक है, इसी को लेकर मैं बार बार कह रहा हूं कि आपने कहा कि इन्होंने जो मैनिफेस्टो में दिखाया दरअसल इन्होंने किया या नहीं किया, तो मैंने कहा मैनिफेस्टो की बात करेंगे तो बड़ी बड़ी बातें कर देंगे कि हमने 307, 35 से राम मंदिर।
रा, राम, मैं एक चीज बता, जैसे राम मंदिर की बात है, रा, राम मंदिर, हाँ ये ये मामला सुप्रीम कोर्ट का था, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से राम मंदिर बन रहा है, हम भी उसका स्वागत स्वागत करते हैं।
अब आप कहेंगे कोर्ट ने बनवाया,
अकेले भाई साहब कह रहे हिंदू होने का जो ड्रामा करते हैं बीजेपी वाले, उनसे बढ़िया हिंदू हम भी हैं। और नहीं, ड्रामा नहीं करते हैं हम लोग, ड्रामा ड्रामेबाज नहीं है, ड्रामेबाज बीजेपी के लोग हैं।
उससे बढ़िया ड्रामा आप करते हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए, ये कह रहे हैं कि आप लोग जो है दरअसल हिंदू होने का ड्रामा करते हैं, ढोंग करते हैं, आपका ये सब नाटक है, और आपसे बड़े हिंदू वो भी हैं।
भाई साहब मैं ना, मैं नाटक मान लूंगा, लेकिन मैं यादव जी से ये पूछना चाहता हूँ, चलिए मैं मान ले रहा हूँ कि राम मंदिर बनने में हम लोगों को कोई सहयोग नहीं, लेकिन मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ, क्या मथुरा में जो हम अपने श्री कृष्ण के मंदिर के लिए आवाज उठाएंगे उसमें आप हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे?
बिल्कुल देंगे, सौ परसेंट देंगे। और राम मंदिर पे मेरे नाम से आप पूछ लीजिए यहाँ की कमेटी से, ग्यारह हजार रुपए चंदा मैंने व्यक्तिगत रूप से दिया है, ग्यारह हजार रुपए राम मंदिर बनने के लिए।
हाँ
आप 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 ये बताइए, जो बाबरी मस्जिद थी वो अवैध थी कि नहीं थी,
अब भाई साहब बताएं,
ठीक है, बताइए।
बताइए आप।
दूसरी चीज मेरी बात सुन लीजिए, बाबरी मस्जिद ही उसका निर्णय हुआ, कोर्ट से हुआ, बाबरी मस्जिद भी रहेगी, मंदिर भी बनेगा, आस्था सबको है, मंदिर में भी है, मस्जिद में भी है।
नहीं, जलेबी नहीं, जलेबी नहीं, सीधी बात। हाँ
हम गंगा जमुनी तहजीब से अपने समाज को स्थापित करना चाहते हैं।
ठीक है,
किस तरीके की भाई साहब गंगा जमुनी तहजीब, जब सपा सरकार में कांवर ले जाने वाले कांवरियों के ऊपर तेजाब डाल दिया जाता है कन्नौज में, और आप हिंदू होने का नाटक करते हैं, आप लोगों को शर्म नहीं आती है। जिस तरीके से हिंदुओं के ऊपर अत्याचार किए गए, चाहे आप कैराना देख लीजिए, चाहे मुजफ्फरनगर देख लीजिए, चाहे हमारी कमालगंज देख लीजिए, यहाँ पर जो दंगा हुआ था किसने करवाया था क्या आपको नहीं पता है? लेकिन आप उस पर नहीं बोलेंगे। जब चुनाव का समय आएगा तो आप राम भक्त बन जाएंगे, लेकिन आपको मुस्लिम वोट लेने के लिए राम भक्तों पर गोलियां चलवाने में भी देर नहीं लगती है, ना आप लोग संकोच करते हैं। आप किस मुलायम सिंह यादव की बात करते हैं? वही मुलायम सिंह यादव जो नौजवान जब गलती करते थे, लड़कियों के साथ बलात्कार करते थे, तब मुलायम सिंह जी कहते थे बच्चे हैं, गलतियां हो जाती हैं। आप किस मुलायम सिंह यादव की बात
ठीक है, उसको लेकर भी जवाब लेंगे। काफी देर से देख रहा हूं कि आप मुस्कुरा रहे हैं, आप देख रहे हैं और समझ रहे हैं कि इन लोगों के पास जो मुद्दे हैं, मैं बहुत स्पष्ट बोल देता हूं, हिंदू जो है वो अब राजनीति का केंद्र बिंदु बन चुका है। दोनों पार्टियां जो है दरअसल हिंदुओं को वोट बैंक के तौर पर इस्तेमाल करके उस पर कब्जा करना चाहती है। आप कहां हैं प्रभु?
देखिए, एक कहावत कही है कि ना राम आएंगे, ना कृष्ण आएंगे, ना खुदा का पैगाम लेकर नबी आएंगे, इंसान के काम बस इंसान आएंगे। जब तक देखिए, बहुजन समाज पार्टी, हमने एक बार फिर आपको कहा था, समता समानता बंधुत्व भाईचारे पर चलने वाली बहुजन समाज पार्टी है, सर्व समाज को लेकर चलने वाली पार्टी है। और अब अब हमारे साथीगण कह रहे थे, कोई कानून व्यवस्था पर बात कर रहा था, कोई विकास के मुद्दे पर बात कर रहा था, कोई राम मंदिर पर बात कर रहा था, तो मैं इन साथियों को बताना चाहता हूँ, सामने बैठे साथ दर्शकों को भी बताना चाहता हूँ, जिस समय बाबरी मस्जिद का रिजल्ट आया हाई कोर्ट से, माननीय बहन जी की गवर्नमेंट थी और बहन जी ने कहा कि कोई दुकान नहीं, चाय की दुकान तक
ठीक है, ये देखिए, ये देखिए, राजनेता जो है जब जलेबी बनाने लगते हैं तो धीरे धीरे कहीं जाकर खुद ही की बात को काट देते हैं। आपने कहा ना हिंदू आएगा ना मुसलमान आएगा, इंसान आएगा। घूमते घूमते आ गए कि मायावती जी की सरकार में रिजल्ट आया था।
सुनिए आप, तो जब हाई कोर्ट का रिजल्ट आया पूरे प्रदेश में कहीं पर भी चू नहीं हुई थी और सारे दुकानें खुली हुई थी, ना गोली चली थी, ना कुछ हुआ, दंगा हुआ था। ये था लाइन व्यवस्था की बात, लाइन आर्डर मामला था। दूसरा मैं बताना चाहता हूँ,
ठीक है, ठीक है, क्या कह रहे हैं आप, क्या कह रहे हैं आप?
एक करोड़ की पहले हाथी तो बनवा लें वो जो गोमती नगर में बनी हुई है।
अपनी फोटो बनवा लें, मायावती अपनी फोटो बनवा लें वहाँ पे लखनऊ में।
ये कह रहे हैं कि मायावती जी जो है वो अपनी फोटो बड़ी भारी भारी मूर्तियां लगवाती हैं अपनी।
ऐसा है जिस व्यक्ति को ज्ञान नहीं है वो क्या, वो तो तर्क वितर्क कर कुतर्क करेगा।
किसकी बात कर रहे हैं आप? किसको ज्ञान नहीं है?
अरे जो लोग बात जो कुतर्क की बात करते हैं, अरे कोई जनरल बात, पहले मैं, पहले मैं जो, अरे बात मैं तो बोलता हूँ, आप बोलने नहीं दे रहे आप हमें।
कौन कुतर्क की बात करता है? जनता, जनता कुतर्क की बात करती है।
जिस हाथी बनवाने की बात करते हैं, लखनऊ के अंदर विकास कार्य आप देखिए, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, बहुजन समाज पार्टी का विकास का काम लखनऊ में दिखाई पड़ता है।
मायावती जी की मूर्ति लगा के।
अरे मूर्ति नहीं, जिस जहाँ आप मूर्ति की बात करते हैं, जहाँ आप हाथियों की बात करते हैं, वहाँ तीन तीन चार चार पाँच पाँच करोड़ में वहाँ पर शूटिंग होती है और सरकारी खजाने में पैसा जाता है।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप समझा, आप समझे इस बात को। अगर आपकी सरकार आती है तो इनका कहना है कि मूर्तियां लगवाइए, आप भी अखिलेश यादव जी की मूर्ति लगवाइएगा, भव्य मूर्ति। उस मूर्ति के साथ क्या होता है कि दरअसल ये बिजनेस मॉडल है, ये ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
अखिलेश यादव जी मूर्ति नहीं लगवाते हैं, नहीं नहीं नहीं, वो उनका अपना बिजनेस मॉडल होगा।
नहीं, बिजनेस मॉडल है बता रहे हैं।
अखिलेश यादव यादव जी जो झोपड़ी में बैठा इंसान है, जिसके पास खाने के लिए रोटी नहीं है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, उसकी पढ़ाई के लिए व्यवस्था करते हैं, उसके खाने के लिए व्यवस्था करते हैं। हर, आप बताइए कि इस सरकार में, मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई साहब हमारे कह रहे थे कितने लोगों को रोजगार मिल गया। आज भी जो युवा बेरोजगार घूम रहा, हमारे बहुत सारे युवा भाई बैठे हैं यहाँ, बहुत सारे युवा भाई बैठे हैं, कितने लोगों को रोजगार मिल गया?
आपकी सरकार में सब कलेक्टर थे।
नहीं, कलेक्टर नहीं थे, लेकिन जो जिस लायक था कम से कम उनको भर्तियां तो निकालो, उनको मौका तो दो।
नहीं ठीक है, ये देखिए हर नेता आपको ये बात कहेगा, लेकिन मेरा पर्सनल मानना है, आप लोग शायद इस बात से इत्तेफाक रखें कि परीक्षा से लेकर भर्ती तक की जो प्रक्रिया है, ये हर सरकार में इसका एक ही हाल रहा है। इसको दरअसल एक सीमित दायरे में लाने की कोशिश करनी चाहिए। सबकी मांग होनी चाहिए कि परीक्षा से लेकर भर्ती तक 18 महीने की अवधि होनी चाहिए या 16 महीने की अवधि होनी चाहिए, जिसमें ये पूरी प्रक्रिया है पूर्ण की जाए। जी आप क्या कह रहे थे, नाम बताइएगा पहले।
हमारा नाम राकेश कुमार खन्ना है।
ठीक है, राकेश कुमार जी क्या कह रहे हैं आप?
अभी जो हमने यहाँ पे चर्चा सुनी है मूर्ति की, उससे हमें ये लगा कि वो मायावती जी ने ही नहीं मूर्तियाँ बनाना शुरू की हैं, वो दूसरी पार्टियाँ भी मूर्तियाँ बना रही हैं। जितनों
आप कह रहे हैं कि मायावती जी की मूर्तियां दूसरी पार्टी ने बनवाई।
नहीं नहीं नहीं, दूसरी पार्टियाँ भी मूर्तियाँ बनवा रही हैं। उन्होंने चार बार सत्ता में इतना पैसा खर्च नहीं किया है मूर्ति बनाने में, जितना एक मूर्ति में खर्च हुआ है अभी पटेल जी की।
कौन सी मूर्ति? पटेल जी देश का मान है, सम्मान है। उन्होंने, पटेल जी ने पूरे देश को एक अखंड भारत बनाने में, मायावती जी की बात, अभी आपने मायावती जी की बात की, अभी आपने मायावती जी की मूर्ति की बात की, रुकिए, मायावती जी की मूर्ति नहीं, एक मिनट,
बाबा साहब भी जो है देश के जो है, नहीं नहीं मायावती हाथी हाथी उन्होंने जो बनवाई, नहीं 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 नहीं, उन्होंने हमने देखा जो मूर्तियां बनवाई हैं बाबा साहब की और जो उन्होंने पार्क बनवाया, नहीं माता मायावती जी की मूर्ति उन्होंने बनवाई,
मैं मायावती जी की मूर्ति की बात की, वो गलत है, वो गलत है। मायावती जी ने अपनी मूर्ति बनवाई, वो गलत है, वो गलत है।
निजी बनाई है, वो उनकी अपनी व्यवस्था है, हमें नहीं पता। लेकिन जो जो, जो मूर्ति बनने की बात चल रही है तो वो मूर्तियां तो सारी पार्टी सारे लोग बनवाते हैं।
अरे सरकार, पैसा आपका है। देखिए आप समझे नहीं, सरदार पटेल की मूर्ति बनवाना और मायावती जी की मूर्ति बनवाना, ये एक कैसे रख...
आपसे पहले तो कांग्रेस रही हो, उसने भी तमाम जो है पार्क पार्क बनवाए हैं, तमाम पैसा बर्बाद किया है सरकार का, अकेला उन्होंने नहीं किया। इस पे तो मैं ये
आप कह रहे हैं कि उन्होंने भी बर्बाद किया, इन्होंने भी बर्बाद किया, मायावती जी ने भी बर्बाद कर दिया।
हाँ, ये सब बर्बाद करते हैं जो, हाँ, जो सब सरकार के लोग
ठीक है, चलिए ठीक है, वही बात मैं कह रहा था कि ठीक है, हाँ ठीक है,
बना के ये सारी सरकारें पैसा व्यर्थ खत्म करती हैं।
जनता के पैसों का जो बंदरवाटा है सारी सरकारें मिलकर कर लेती हैं। ठीक है, ऐसे में एक और जो सवाल था वो मन में आया, मेरे जहन में आया कि आपने कहा कि हमारी सरकार जब आई तो इसके बाद से दंगे जो थे वो दरअसल बंद हो गए। आपने कहा कि सपा का जब सरकार थी तब मुजफ्फरनगर में दंगे हुए, कानपुर में दंगे हुए, आगरा का भी जिक्र कर दिया आपने, लेकिन लखीमपुर खीरी मामले पर जो हाईकोर्ट ने आपको लताड़ लगाई है उसको लेकर क्या कहेंगे?
कहीं ना कहीं कुछ कमियां हुई हैं, उन पर आपने देखा भी होगा, हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने बोला भी है उसके लिए। और मैं चूंकि मैं बहुत छोटा कार्यकर्ता हूं भारतीय जनता पार्टी का, तो मैं इतने बड़े मामले पे नहीं बोलना चाहूँगा, लेकिन मैं एक बात और बोलना चाहूँगा जो भाई साहब अभी कह रहे थे पटेल जी की मूर्ति के लिए, तो इनको तो पटेल जी की मूर्ति खराब लगेगी ही, क्योंकि जब अखिलेश यादव जी जिन्ना की तुलना पटेल जी से कर देते हैं, तो मैं ये बोलना चाहता हूं कि जिन्ना जो थे उनका कद क्या था और पटेल जी का कद मोदी जी ने कितना किया, वो आप अहमदाबाद में जाकर देख सकते हैं। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं कि पटेल साहब जिन्ना, पटेल साहब की जिन्ना से तुलना मत करिए, जिन्ना की तुलना अगर करनी है तो मुलायम सिंह यादव जी से करिए, जिन्होंने राम भक्तों पर गोलियां चलवाने का कार्य किया था। हमारे पटेल साहब को आप इस तरीके से नहीं बोल सकते हैं।
ठीक है, लखीमपुर खीरी मामले पर क्या बोल सकते हैं?
लखीमपुर खीरी के मामले में मैंने आपसे बोला है कि कुछ कमियां अगर रही हैं तो उस पर हमारे मुख्यमंत्री,
आप इस बात को मानते हैं कि जो राज्य मंत्री का मसला है वहां पर आप गल, गलती रही आपकी तरफ से?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आपने भी वो वीडियो देखा होगा, जिस तरीके से वो वीडियो है उसमें ना तो राज्य मंत्री जी के बेटे थे, आपने वीडियो में देखा होगा।
वीडियो में आपने गाड़ी देखी होगी, गाड़ी किसकी थी?
जी, गाड़ी देखी, गाड़ी उनके नाम पे भी नहीं थी, ये भी आपने देखा होगा, उनके लड़के के नाम,
उनके लड़के के नाम पे थी,
मंत्री जी के नाम पे नहीं थी, मंत्री जी के लड़के के नाम पे गाड़ी थी, लेकिन उस गाड़ी में मंत्री जी का बेटा
मंत्री जी के लड़के के नाम पे थी। अब मुझे एक बात समझाइए कि अगर मैं किसी कोतवाली में रिपोर्ट लिखवाने जाता हूं, उस कोतवाली का जो कोतवाल है वो खुद ही उसी जो रिपोर्ट लिखवाने गया है उसी का पिता है, तो वो रिपोर्ट लिखेगा उसके खिलाफ?
नहीं। बिल्कुल हमारी भाजपा की सरकार
आपको लगता है कि कोई राज्य मंत्री है उसके पुत्र को अगर जेल में डाल देंगे तो निष्पक्ष जांच हो सकती है? कभी भी हो सकता है ऐसा?
बिल्कुल हो सकती भाई साहब, अगर
कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है?
अगर ऐसा नहीं होता तो भाजपा के अन्य जो नेता थे एक दो,
बर्खास्त कर दीजिए, सब लोग मांग कर रहे हैं कि बर्खास्त करिए, थोड़े समय के लिए बाहर रखिए।
मैं मैं आपको बताऊं, अगर इसकी पुष्टि होती है पुलिस जांच में या न्यायालय प्रक्रिया में कि हाँ ये लोग शामिल थे, तो उनको बिल्कुल निकाला जाएगा। अगर नहीं होती है,
बाप कोतवाल तो डर काहे का भैया, जब राज्य मंत्री खुद ही पिता है।
ये ये विपक्षियों का चलाया हुआ प्रोपेगेंडा है। उन नहीं नहीं, उसके गाड़ी से पहले क्या हुआ था?
गाड़ी विपक्ष चला रहे थे।
गाड़ी पे किस तरीके से पत्थर चलाए गए थे। उसके बाद अगर गाड़ी से कोई दुर्घटना हुई है, हमारे भाजपा के जो कार्यकर्ता मारे गए, बूथ अध्यक्ष मारे गए, किसने मारे, ये भी तो जवाब अहम है ना भाई साहब।
चलिए ठीक है, तो मैं इनसे सवाल कर रहा था कि जिस तरीके से उच्चतम न्यायालय ने जो इनको फटकार लगाई है कि जांच जो है वो सही दिशा में जाती नहीं दिख रही और जांच एजेंसियां जो काम कर रही है वो भी ठीक ठाक नहीं लग रहा है, तो ऐसे में इन्होंने कहा कि ठीक है, आप एक ही पक्ष क्यों देख रहे हैं, आप दूसरा क्यों नहीं देख रहे? बीजेपी कार्यकर्ताओं की भी हत्या की गई
भाई साहब, बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या हुई। बीजेपी कार्यकर्ता, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि उप मुख्यमंत्री का कार्यक्रम था। किसान सिर्फ अपना विरोध प्रदर्शन वहां करना चाह रहे थे, दिखाना चाह रहे थे कि जो एक साल से <coughs> एक बरस से जो किसान बैठे हैं अपनी मांगों को लेकर, उनकी ये अंधी बहरी सरकार नहीं सुन रही है, एक पल के लिए नहीं सुन रही है। तो वो अपना विरोध दर्ज कराना चाह रहे थे। उनका उद्देश्य ये नहीं था किसी को प्रताड़ित कर देना, किसी को गलत कह देना। लेकिन गृह राज्य मंत्री, जो भारत सरकार का गृह राज्य मंत्री है, उसके बेटे ने जो किसान चलते हुए जा रहे थे, आपने वीडियो में भी देखा भी होगा, जो चलते हुए जा रहे थे, अचानक पीछे से उन पे इस तरीके से दुर्दांत हत्याएं, हत्या की गई उनकी, नृशंस, मतलब दिन दहाड़े जिसको कहते हैं कि
और जो काउंटर में हत्या की गई थी वो कैसी थी?
किसमें
जो काउंटर में जो बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या की गई उसको आप कैसे आंकते?
नहीं, काउंटर कहाँ हुआ था? कहाँ? अरे काउं-,
ठीक है, बीजेपी हर कार्यकर्ताओं की जो हत्या की गई उसके बाद
वहां पर इतनी भीड़ थी, जो भीड़ में यही नहीं पता चला कि किस भीड़ ने किसको कहाँ पीटा। उसमें ये थोड़ी मालूम था कि ये बीजेपी कार्यकर्ता है, ये किसान है। उसमें तो लग गए कि जो था हो सकता है उसमें तो नहीं, सपा वाले वहां क्या करेंगे?
सपा वाले भी थे।
सपा वालों तो कोई मतलब ही नहीं था।
आपने कहा कि पता ही नहीं लग रहा था कि कौन क्या था, कौन कार्यकर्ता था, किसका कार्य।
नहीं तो किसान थे और बीजेपी कार्यकर्ता थे, किसान और बीजेपी। मैं एक चीज और आपसे पूछना चाहूंगा, भैया हमारे बैठे हैं, बीएसपी के भी बैठे हैं, प्रसपा के भी बैठे हैं, मैं सभी लोगों से पूछना चाहूंगा कि किसी को किसानों का दर्द है?
आपको है
हाँ, हमें है, हमको है, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं।
कैसे, हम कैसे देखें?
हम, आप सोचिए, आज मैं अपने यहाँ की बात बता रहा हूँ, ये तो पूरे uttar pradesh की आप अभी भ्रमण करेंगे, देखेंगे जनता से भी।
अभी जनता से भी इसको वेरीफाई करेंगे थोड़ा सा। हाँ,
आज हमारे किसानों को डीएपी नहीं मिल रही, एनपीके नहीं मिल रही, किसान आलू नहीं गड़वा पा रहा। एक तो ऊपर से कुदरत की मार कि अभी कुछ किसानों ने आलू गड़ाया, बेचारी बारिश हो गई, बारिश होने पर क्या हुआ कि सारे किसान बेचारे बर्बाद हो गए। जो आलू गड़ाया था उसके बाद दोबारा आलू खरीद रहे, उसके बाद जो खाद नहीं मिली इधर उधर से खरीदी औने पौने दामों में, आज सोसाइटियों में ताले पड़े हैं। हमारे काबिल भाई बैठे हैं, बताएं कि ये सरकार जब किसानों को खाद नहीं दे पाई, किसानों को मुआवजा नहीं दे पाई, तो ये क्या करेंगे? ये किसान जो आज हमारा अन्नदाता है, जो अन्न खिलाता है, हमको पेट भरता है, आप बताइए, आप किसान नहीं दे पाए और दूसरों को क्या दे पाएंगे?
दुख दर्द देखकर जब जनता से बात करते हैं तो जनता कहती है कि दरअसल जैसी चुनाव पास आते हैं तो नेताओं के मुंह से चाशनी टपकती है।
जी जी,
आ, जी
चाशनी नहीं नहीं हम आपकी जी का जवाब दे रहे।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, आप जवाब दे रहे थे, ठीक है, ठीक ठीक, नहीं जवाब ले लो।
भाई साहब मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये कैसे किसान हैं जो डेढ़ वर्ष से रोडों पर बैठे हैं, उसके बाद भी खेती हो रही है, उसके बाद भी सारी फसलें हो रही हैं। ये भाई साहब किसान नहीं है। आपने भी देखा होगा किसान आंदोलन में किस तरीके से गुंडागर्दी हुई, किसान आंदोलन में किस तरीके से एसी वाले टेंट लगाकर वहाँ पे पिज्जा सप्लाई होता है।
देखा तो साहब हमने ये भी है कि किस तरीके से गाड़ी से लोग कुचल दिए गए। ऐसे कल को अगर बहुत सारे लोग, हम लोग धरना देने बैठ जाते हैं, कोई भी व्यापार मंडल से लोग धरना देने बैठ जाते हैं, आप कहेंगे ये व्यापारी नहीं है भाई, ये तो नेता लोग हैं, तो ऐसे कैसे डिसमिस कर रहे हैं आप?
नहीं नहीं, बिल्कुल ये बात आपने कही बिल्कुल सही है, लेकिन आप ये भी
या तो मेरी बात सही हो सकती है या आपकी बात सही हो सकती है, आप बताइए किसकी बात सही है?
आप बात समझिए पहले, गाड़ी से कुचले, किसने कुचले, उसके बाद क्या हुआ, इसकी पूरी जांच चल रही है। जो भी दोषी होगा उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। भाजपा सरकार में चाहे वो कोई हो, चाहे हमारा पदाधिकारी हो या हमारा कोई बड़ा नेता हो या मंत्री हो, कोई भी हो, जो निर्दोष होगा उसके ऊपर कार्रवाई होगी। ये हमारी सपा सरकार जैसी सरकार नहीं है जहां पर अगर कोई गलती कर दे तो कह दे गलती हो जाती है, जहां पर उनका कोई पदाधिकारी है थाने में फोन कर दे हाँ ऐसा मामला है तो वो निपटा दिया जाए। भाजपा सरकार सबका साथ सबका विकास सब।
कानून का पालन करते हुए चलती है। नेताओं की बातें हमको भी रट चुकी हैं दरअसल बात करते करते। हाँ बताइए, नाम बताइएगा पहले
मैं ये कहना मेरा नाम काका है बर्फ वाले कमालगंज।
काका बर्फ वाले जी, बताइए।
सपा सरकार में क्या नाम क्या फ़ायदा मिले? लाइट भी नहीं आती थी बीजेपी तरफ लाइट भी है सब कुछ है। और किसान मंडल की बात की जा रही है तो इस पर क्या किसान खाने कोरोना में क्या नहीं दिया मोदी ने? सब कुछ दिया। गल्ला दिया घर पे सबको बैठो को मिला है। मैं यही कहना चाह रहा बीजेपी ने खूब राशन विकास किया है गए गौशाला बनाया है। सपा सरकार में यह था कुछ नहीं था बिजली भी नहीं बिजली।
बिजली, गौशाला और सुरक्षा, तीन बातें आपने की। आप क्या कह रहे थे?
जो लोगों के घर में राशन जो चावल नहीं होते थे वो राशन मोदी जी ने वहाँ पे दिलवाए हैं। ठीक है, कोरोना काल में काफ़ी राशन गया है और अभी भी जा रहा है राशन। और यही ऐसे अगर मोदी जी बने रहे।
ठीक है,
हत्याएं होती थी वो सब पे रोकथाम हुई है जब से भाजपा सरकार आई है।
ठीक है, सुरक्षा को लेकर आप बातचीत कर रहे हैं, इसके साथ ही आप बातचीत कर रहे हैं कि बिजली में जिस तरीके से काम किया गया। जी आप बताइएगा, अपना परिचय दीजिएगा।
मेरा नाम सोले ठाकुर है।
जी
अभी आप पूछ रहे थे एक्सीडेंट, अगर आप बाइक से या गाड़ी से अपनी जा रहे हो तो आपकी गाड़ी के आगे अगर कुत्ता आ जाता है तो आप क्या चाहते हो, वो मर जाए या बच जाए?
नहीं, आपने बड़ी विकट बात कह दी है, तो आप किसको कुत्ता किसको बताना चाह रहे हैं?
नहीं उस नहीं नहीं मैं आप एक एक छोड़ एक जानवर को के लिए कहते हैं, जानवर के लिए बोल रहे हैं कि आप कुत्ता आ जाए, आप उसे ये चाह रहे हो वो मर जाए या बच जाए बचाने के लिए।
बचाने की कोशिश कर।
वो तो वहाँ पे एक इंसान थे, दुर्घटना किसी से भी हो सकती है। हाँ, और दुर्घटना में उसके बाद वो भी जांच होगी, जांच होगी। अब जांच के लिए आप जांच अधिकारी, हाँ, किसी भी सरकार का भी हो, ठीक है, वो तो सही न्याय करेगा। और अगर भारतीय जनता पार्टी का बात
सही न्याय कैसे करेगा आप ये बताइए, थोड़ा सा समझिएगा इसको, थोड़ा समझिएगा। अगर राज्य मंत्री है, उनका बेटा जो है वो एक्यूज्ड है, ठीक है, वही आरोपी है, तो जांच कैसे हो पाएगी कि जो जब राज्य मंत्री के पैर छू के कोतवाल बाहर निकलेगा वो क्या पर्चे में दाखिल करेगा?
हमारी भारतीय जनता पार्टी के कुलदीप सेंगर विधायक जी थे, ठीक है, वो विधायक होते हुए भी आज जेल में हैं।
तो वहाँ भी वही जांच करता थे।
कितना विरोध हुआ, कितना विरोध हुआ, तब जाकर जेल पहुंचे।
नहीं, जहाँ जब तक जांच नहीं होगी तब तक जेल थोड़ी नहीं जाएंगे। जब जांच हुई तो उनको सजा हुई और वे भी जांच होगी।
ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
सर दोषी को दंड मिला, जो दोषी है उसको दंड मिलना चाहिए।
जांच प्रभावित हो सकती है, ये सवाल है।
जी जी जी। नहीं तो जांच जांच जब करेंगे तो अधिकारी लोग करेंगे।
नहीं देखिए, इसको थोड़ा सा हम सभी को मानना होगा कि अगर राज्य मंत्री रहेंगे, वो राज्य मंत्री के पद पर रहेंगे, किसी का पिता अगर, और उसके बेटे पर जांच चल रही है, तो आपको नहीं लगता कि जांच प्रभावित हो सकती है?
बिल्कुल सर हो सकती है, हो क्यों नहीं सकती, वो अधिकारी किस लिए?
वही तो मैं कह रहा हूं कि जांच प्रभावित हो सकती है, ये दरअसल मुद्दा है, इसको लेकर चर्चा कर रहे हैं। इन मुद्दों पर हम इसलिए जा रहे हैं क्योंकि ये हर स्तर तक फर्क करते हैं। यहां पर भी ये जो मुद्दे हैं ये फर्क डालेंगे, इन पर चर्चा चल रही है।
अभी हमारे भाई साहब बैठे हैं, उन्होंने बिजली की बात की थी। दुबे जी हमारे हैं, आप हमको ये बता दें कि इस फर्रुखाबाद जनपद और खासतौर पे भोजपुर विधानसभा में कितने बिजली के कारखाने इस सरकार ने लगाए हैं?
ठीक है, ठीक है, जवाब ले लेता हूं।
भाई साहब को शायद जानकारी नहीं है, मैंने पहले ही जैसे कहा था, हमारे विधायक नागेंद्र सिंह राठौर जी ने ये समझ लीजिए 114 करोड़ की लागत से पावर हाउस का निर्माण कराया ग्राम निसाई में। आप पता करिएगा इसके बारे में। और जब वो पूरा होके हो जाएगा तो 24 घंटे हमारे भोजपुर विधानसभा में लाइट आएगी। और भोजपुर विधानसभा ही नहीं, हमारे जिले के आसपास के 4 जिले उससे प्रभावित होंगे। यादव जी, इसको आप पता करिएगा। सबसे बड़ा पावर हाउस बनवाने का कार्य नागेंद्र सिंह राठौर विधायक भोजपुर ने किया है। 114 करोड़ जिसकी लागत थी।
ठीक है, क्या कह रहे हैं आप? आपको जानकारी थी निसाई में पावर प्लांट की करोड़ों का जो खर्चा कर बनाया गया है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अरे बिल्कुल। मैं भाई साहब को बताना चाहूँगा, ये जितने भी काम थे ये समाजवादी सरकार के स्वीकृत किए गए थे। मैं आपको, मैं अपने गांव के भाई साहब बैठे हैं, कल जाके जितनी पब्लिक बैठी है ये चेक कर ले। 2017-18 में,
आपने स्वीकृत किए, लाइट उन्होंने, बिजली इन्होंने दे दी।
सुन लीजिए, पहले पूरी बात सुन लीजिए। 2017-18 में ये सारे बिजली के कारखाने स्वीकृत हुए। आज भी ग्राम पहला में, मेरा व्यक्ति, मेरा अपना गांव है, ग्राम पहला में, नसरतपुर में, नसरतपुर नौगवा में, संकिसा में ये बिजली के बत्तीस के वी ए के जो हमारे पावर हाउस लग रहे थे वो आज भी अधूरे पड़े हैं। जो स्वीकृत होने के बावजूद भी, पैसा स्वीकृत होने के बावजूद भी अभी मेरे गांव पाला का विद्युत का कारखाना चालू नहीं हो पाया है, यहाँ तक कि उसकी बिल्डिंग भी नहीं बन पाई है।
ठीक है, अब एक बात बताइए, जब बिजली पानी सड़क की बातें हो रही हैं तो वो कह रहे हैं हमने करवाया, हमने करवाया, हमने करवाया, लेकिन ये पलट कर कह रहे हैं कि स्वीकृत हमने करवाया, स्वीकृत हमने करवाया, स्वीकृत हमने करवाया। आप क्या कर रहे थे?
हम यही तो इन लोगों का देख रहे थे, बड़ा हमें हंसी हो रही थी। जब बहुजन समाज पार्टी की 2007 से 12 में सरकार चल रही थी तो जो एम्बुलेंस एक सौ आठ और एक सौ दो आई थी, उसमें सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय सेवा लिखा था, ठीक, लेकिन उसको समाजवादी कर दिया गया। तो यानी काम हमने किया, लाभ उन्होंने लिया। अब हमारे भाई कह रहे थे हमने शुरू किया, उन्होंने बनवा दिया, लेकिन अभी दोनों लोग वहाँ पर नहीं पहुँच पा रहे हैं जो उन्हें करना चाहिए।
दोनों लोगों के हिसाब से, हमारे हिसाब से ये सब नौटंकी है, ड्रामा है, चुनाव नज़दीक आ रहे, इसलिए आरोप प्रत्यारोप में काम कुछ नहीं होगा। अब हम कहते हैं कि अगर ठीक है भाई जी कह रहे थे भाई हम कहते चुनाव में पाँच साल में क्या करते रहे, पाँच साल, पाँच साल में ये मेरा, मेरी बात सुनिए आप, विकास कार्य सुनिए आप।
आप कह रहे हैं कि सभी ड्रामा कर रहे हैं, काम कुछ नहीं होगा। आप कह रहे हैं कि सभी ड्रामा कर रहे हैं, काम कुछ नहीं होगा।
माननीय बहन जी ने मैं यानी छः यूनिवर्सिटी बनवाई, दस मेडिकल कॉलेज बनवाए, दस इंजीनियरिंग कॉलेज बनवाए, समझे आप, सौ इंटर कॉलेज बनवाए और पाँच हजार पाँच हजार पाँच सौ उनचास प्राइमरी स्कूल में काम ऐसे होता है, काम दिखाया जाता है, काम केवल कहने से नहीं होता है।
विद्यालय आपने इतने सारे बनवा दिए, शिक्षा का स्तर इन्होंने सुधार दिया, सुरक्षा इन्होंने प्रदान कर दी और निकल कर आ रहा है बेरोजगार। ये समझाइए।
देखिए, बहुजन समाज पार्टी सरकार में सात लाख नौकरियां जब से देश आजाद हुआ था खाली पड़ी थी, बैकलॉग को S C S T O B C का भरने का काम बहुजन समाज पार्टी ने किया और जित सबसे ज़्यादा नौकरियां दी हैं तो बसपा के अलावा हमारे समाजवादी पार्टी भाई बैठे हुए हैं।
ठीक है, सबसे ज्यादा नौकरी आपने दी, सपा वाले कह रहे हैं सबसे ज्यादा नौकरी हमने दी, बीजेपी वाले कह रहे हैं सबसे ज्यादा नौकरी हमने दी। आप कह रहे हैं, अभी आप कुछ नहीं कह पाएंगे। आप इसे में जनता कुछ कहना चाह रही हो जिसको लास्ट कमेंट के लिए। हाँ
ऐसा है, जो विकास जो समाजवादी पार्टी ने किए, अखिलेश यादव जी ने किए, उनके सिर्फ उद्घाटन बीजेपी ने किए। जो बेरोजगारी भत्ता दिया समाजवादी पार्टी ने दिया, कन्या विद्याधन दिया समाजवादी पार्टी ने दिया, लैपटॉप दिया समाजवादी पार्टी ने दिया, एक्सप्रेस वे बनवाया जो मिसाल है हिंदुस्तान की, वो समाजवादी पार्टी ने दिया। कोई भी बीजेपी या बसपा के हमें बता दें, इतने नाम गिना दें।
ठीक है, ऐसा वो कह देंगे कि सिलेंडर हमने दिए, सिलेंडर हमने दिए, पूर्वांचल एक्सप्रेस हमने दिया, उनके पास भी तर्क होंगे।
और गिनती छोड़ देंगे, गिनती बहुत थी।
हाँ ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
जी मेरा नाम अनिल है।
हम्म,
मैं ये कहना चाहूँगा कि शिक्षा, स्वास्थ्य और लॉ एंड ऑर्डर जो बसपा में है वो किसी सरकार में नहीं है।
ठीक है, शिक्षा और सुरक्षा की बात जो बसपा सरकार में दिखती थी वो दरअसल कहीं पर भी नहीं दिखती। आप क्या कहना चाह रहे थे?
जी, मैं ये कह रहा था, शिवम शुक्ला नाम है मेरा।
पहले नाम बताइएगा।
समाजवादी पार्टी के नेता ने बात की कि किसानों के दर्द के बारे में बात की। मैं पूछना चाहता हूँ कि आपकी सरकार में किसानों को कितना मुआवजा मिल गया, कितना कुछ हो गया? या बसपा के नेता ने बात की कि हमारी बहन जी ने ये किया वो किया, कुछ नहीं, सिर्फ जातिवाद होता था। अगर बहन जी किसी मुद्दे पे बात करने बैठती थी, कोई भाषण देने पहुंचती थी, तो उनके बस शुरू हुआ कि हमारे भाई बहनों, हमारे दलित भाई बहनों के लिए, हमारे दलित भाई बहनों के लिए ये करना चाहिए, वो करना चाहिए।
ठीक है, आजकल ऐसा देखने को नहीं मिलता।
आजकल ऐसा देखने को नहीं मिला। समाजवादी पार्टी की अगर हम बात करें तो वही कि अगर कोई आप अधिकारी देखेंगे, चाहे वो इंस्पेक्टर हो, चाहे वो सीओ हो, चाहे एसपी हो, तो वो आपको यादव ही मोस्टली पाए जाएंगे, यादव मिलेंगे, मुस्लिम मिलेंगे।
ठीक है, पहले आप कह रहे हैं कि दलित दिखते थे, फिर यादव दिखने लगे, अब हिंदुत्व की बात होती।
अब अगर आप देखेंगे तो हर प्रकार के लोग इस भाजपा सरकार में आपको देखने को।
ठीक है, सर्व समाज वही पकड़ रहा था मैं। चलिए ठीक है, तो आखिरी आखिरी कमेंट लेंगे। ठीक है, हाँ जी बताइए बताइए,
अभी भाई साहब ने कहा, हाँ अभी भाई साहब ने कहा है कि दलित से शुरू करती थी मायावती जी।
जल्दी कंप्लीट करिए।
तो इनसे ये पूछिए दलित का मतलब क्या है? दलित का मतलब ये है कमज़ोर, और कमज़ोर के लिए वो काम करती हैं।
सबसे आखिरी पंक्ति में खड़े शख्स की बात वो सबसे सबसे आखिरी पंक्ति में खड़े शख्स की बात वो सबसे पहले करती थी। ठीक है, आखिरी कोई कमेंट करना चाहे तो कर सकता है। हाँ जी बताइए।
ये लोग ये बता रहे हैं, रोजगार की अगर बात करेंगे तो बसपा ने क्या दिया है? नरेगा, नरेगा दिया था जो मजदूर बनाया था। उसके बाद सपा ने क्या दिया है? सपा ने कुछ भी ऐसा नहीं दिया है कि सिर्फ बेरोजगारी सपा ने दिया है। और भाजपा ने कौशल विकास केंद्र खुलवाए कौशल विकास योजना के तहत, और कई स्कूलों में कौशल विकास योजना के तहत उनके इंस्टीट्यूट चल रहे हैं, जिससे लोगों के शिक्षा
जो लोगों को लाभ मिला। ठीक है, हम अपने नेताओं से आखिरी आखिरी कमेंट लेंगे कि सरकार में वो जब अगर दोबारा वापसी करते हैं, आपकी बात कर रहा हूं, या फिर अगर आप लोग आते हैं तो किस तरीके के जो मूलचूल सुधार है वो आपकी विधानसभा में देखने को मिलेंगे, ये अब सीधे जनता को बताइएगा। जी
आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी का अगर अखिलेश यादव जी से गठबंधन होता है तो uttar pradesh के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ही बनेंगे।
ठीक है, चाबी का क्या रहा फिर?
भाई जब गठबंधन होगा, गठबंधन जब होगा चचा भतीजों का, तब वो मुख्यमंत्री बनेंगे, बगैर उसके वो मुख्यमंत्री नहीं बन सकते। चाबी।
ठीक है, चेतावनी धमकी, चेतावनी धमकी, ठीक है, आप पर आऊंगा। भोजपुर विधानसभा के लिए आपके पास बताइए कि अगर आप दोबारा सत्ता में आते हैं तो क्या पिटारे में रह गया है जो आप खुलकर उनके सामने बिखेर देंगे?
भाई साहब हमारा जितना आज है उतना ही कल रहेगा। बस इतना जरूर कहना चाहूंगा, अभी दलित की बात हो रही थी, बहुत जल्दी अपनी बात समाप्त करूंगा। अगर दलितों का किसी ने सबसे ज्यादा सम्मान किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। रामनाथ कोविंद जी को राष्ट्रपति बना के, आप बताइए किसी भी पार्टी ने दलित को राष्ट्रपति बनाया हो? नहीं, लेकिन हमारी भारतीय जनता पार्टी ने रामनाथ कोविंद जी को राष्ट्रपति बनाया। और मैं चार लाइनें कह के अपनी वाणी को विराम दूंगा, क्योंकि डिबेट का लास्ट समय है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी के हृदय में क्या बसता है कि हृदय की धड़कनों में देश का सम्मान ही होगा और सदा मस्तक पटल पर यह अटल अभिमान ही होगा, और हमारी सांस की स्याही की अंतिम बूंद से यारों लिखा जो शब्द जाएगा वो हिंदुस्तान ही होगा। जय श्री राम।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिए आपसे दो बातें करना चाहूंगा। सबसे पहले तो ये, सबसे पहले तो ये कि अभी जो आपके साथी, आपके जो चाचा जी हैं, उन्होंने बैठकर यहाँ पर सीधे धमकी दे दी, उस पर क्या कहेंगे, और इसके साथ ही आप अपनी जनता के लिए क्या कहना चाहेंगे?
जैसा कि भाई साहब ने कहा है, दलित का सम्मान हमारी सरकार में बहुत हुआ। <clears throat> एक हाथरस की घटना, एक दलित ही बेटी थी जिसको नृशंस हत्या की गई, जिसकी
चलिए ठीक है, वो इनकी पोल खोल करती है। आपके जो साथी बैठे हैं चाचा जी, वो कह रहे हैं, ठीक है, नहीं समय की कमी,
सुन लीजिए, परी पूरी बात सुन लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए। यह सम्मान था इनका, भाजपा सरकार का यही सम्मान था, <coughs> यही सम्मान था ना, जिसको सीबीआई ने भी स्वीकारा है, स्वीकार के जांच बिल्कुल सही तरीके से करके उनको बता दिया है कि उस दलित बेटी के साथ आपने इस ये किया था, और रातों रात डीएम और एसपी ने उसकी मतलब जो बॉडी थी उसको भी जलाने का कार्य किया था। ये सम्मान दिया दलितों को।
चलिए ठीक है, एक दस सेकंड में कंप्लीट।
जो आपको भी पता होगा कि उनके ऊपर कितनी कार्रवाई हुई है, क्या क्या हुआ है, सब आपको पता होगा। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं कि कन्नौज के बूथ अध्यक्ष नीरज मिश्रा का सर कटवाकर अखिलेश यादव अपने चरणों में रखवा लेते हैं, ये कहाँ का सम्मान हुआ बताइए आप, कोई जवाब हो आपके पास?
ठीक है,
ये सिवाय झूठ, ये सिवाय झूठी बात है।
ज्यादा समय 10 सेकंड में।
ये झूठी की नींव पर दीवार खड़ी करते हैं, दी, दीवार खड़ी करते हैं और वो दीवार की कोई अहमियत नहीं होती है।
चलिए ठीक है, आपके चाचा जी कह रहे हैं कि हमारे साथ आएंगे तभी सत्ता में वापसी कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे।
चाचा, मैंने पहले भी कहा, चा, चाचा धमकी नहीं, ये चाचा का पूरा सम्मान है और जल्द से जल्द चाचा समाजवादी पार्टी का गठबंधन का हिस्सा होंगे और दो हज़ार बाईस में माननीय अखिलेश यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री होंगे और uttar pradesh में एक समतामूलक समाज की स्थापना करेंगे और सर्व सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय का जो नारा बीएसपी और हमारे भाई साहब देते हैं, असली समाजवाद, असली समाजवाद राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव पूरा करेंगे मुख्यमंत्री बनने के बाद।
ये धमकी है, आप पूरा, वो आप पूरा करेंगे। ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे अपनी जनता के लिए?
देखिए, अभी हमारे भाजपा के साथी कह रहे थे कि किसी पार्टी ने दलित को ऊपर उठाया, हमने रामनाथ कोविंद जी को राष्ट्रपति बनाया, लेकिन मैं भाई जी को बताना चाहता हूँ कि रामनाथ कोविंद जी थे, के आर नारायण जी भी दलित समाजी थे और वो राष्ट्रपति बनाए गए। दूसरी बात मैं कह रहा हूँ कि उन्हीं रामनाथ कोविंद जी को ब्रह्मा के पुत्र मंदिर में घुसकर पूजा नहीं करने दी, नीचे सीढ़ियों पर पूजा कराई गई। ये भारतीय जनता पार्टी का दिखावा है।
नहीं चलिए ठीक है, एक काम करिए, आप सर्वजन के लिए आप क्या बात करना चाहते हैं, आप अपनी जनता के लिए क्या बात करना चाहते हैं, वो उस पर बात।
मैं यही कहना चाहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी, हमने कहा समता, बंधुत्व, भाईचारे पर सामाजिक की लड़ाई लड़ने वाली पार्टी है, सभी को साथ लेकर चलने वाली है और सबके साथ हम लोग भाईचारा बनाकर काम करते हैं।
ठीक है, बहुत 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 शुक्रिया आप सभी का खुलकर बातचीत करने के लिए और शानदार तरीके से बातचीत करने के लिए। इसके साथ ही जनता ने जो खुलकर बातचीत किया है उसके लिए आप सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार जोरदार तालियां हो जाए कार्यक्रम के समापन से पहले। तो ये पावन धरती भोजपुर की, जहां पर हम इस वक्त मौजूद थे, पावन धरती भोजपुर की, जहां से हमने नेताओं से समस्याओं के साथ समाधान पर भी चर्चा करी और उनका खुलकर उन्होंने स्वागत योग्य जवाब भी दिए। इसके साथ ही क्या कुछ आगे है, क्या कुछ uttar pradesh में होने जा रहा है, 2022 में किसकी सरकार का क्या माहौल दरअसल जमीन पर दिख रहा है, इसको लेकर लगातार हमारी जो चुनावी यात्रा है वो यथावत यूं ही जारी रहेगी और हम आपको जमीनी हाल क्या है वो लगातार दिखाते रहेंगे। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। सर्वजन की बात करते हैं आप, लेकिन विधायक जो है वो घटते घटते बहुत ज्यादा घट गए हैं। बस मायावती जी जगह पर टिकी हुई है, बाकी तो आ रहे हैं जा रहे हैं, आए राम गए राम, यात्रा लेकर चल रहे हैं। तो आपकी यात्रा का जो रथ है उस पर सवार कौन से समाजवादी होने वाले हैं?
ऐसा है जो 22 में सरकार बनेगी, बगैर चाबी की uttar pradesh में कोई भी सरकार बनने वाली नहीं है।
आप चाबी हैं, चाबी किसी के भी लग जाएगी, बीजेपी की भी लग जाएगी, बसपा के भी लग जाएगी, सपा के भी लग जाएगी। सुरक्षा की बात करें तो बेकार हो गई, महंगाई की बात करें वो बिल्कुल आपने खस्ता हाल कर दी। अब हम वापस कैसे जाएंगे भैया, हमें नहीं आती इतनी अच्छी गाड़ी चलानी, गड्ढों में सड़क है, सड़क पे गड्ढे, गाड़ी फंस गई, वापस कैसे जाएं? नेताजी के सामने माइक रख दूंगा तो कह देंगे कि राम भक्तों पर गोलियां आपने चलवाई।
क्या मथुरा में जो हम अपने श्री कृष्ण के मंदिर के लिए आवाज उठाएंगे उसमें आप हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे?
राजनेता जो है जब जलेबी बनाने लगते हैं तो धीरे धीरे कहीं जाकर खुद ही की बात को काट देते हैं।
बहुजन समाज पार्टी का विकास का काम लखनऊ में दिखाई पड़ता है।
मायावती जी की मूर्ति लगा के, तो अगर आपकी सरकार आती है तो इनका कहना है कि मूर्तियां लगवाइए, आप भी अखिलेश यादव जी की मूर्ति लगवाइएगा, भव्य मूर्ति।